नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस YouTube चैनल में। जी हाँ, आइए आज हम सभी जानते हैं वज़न को कम करने के लिए बहुत ही आसान सी होममेड रेमेडीज़ के बारे में, क्योंकि आजकल सबसे ज़्यादा जो समस्या है वो लोगों की यही है कि उनका वज़न अनियंत्रित ढंग से बढ़ जाता है और वो उसे कंट्रोल नहीं कर पाते हैं। आइए जानते हैं आज हम सभी कि आप अपने खान पान से कैसे अपने वज़न को कंट्रोल कर सकते हैं। जी हाँ, सबसे पहले तो जब आपका वज़न बढ़ जाए तो आप पहला कंट्रोल कीजिए कि जितने भी फास्ट फूड आप खाते हो उन पर रोक लगा दीजिए। जी हाँ, लेकिन आज हम एक ख़ास औषधि के बारे में बता रहे हैं, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि एक्सरसाइज करना और इसके साथ साथ आपका खाने में फाइबर वाली चीज़ों का ज़्यादा लेना, इसके साथ साथ आपका नींबू पानी पीना फ़ायदेमंद होता है। लेकिन एक ऐसी चीज़ है जो आपके लिए टेस्टी भी होगी और इसी के साथ साथ वज़न को भी कम करेगी। जी हाँ, सूजी। सूजी में बहुत गुण होते हैं। सूजी से बने पकवान अगर आपको बहुत पसंद है तो आपके लिए ये जानकारी बहुत ही महत्वपूर्ण सिद्ध होने वाली है। इसे नियमित रूप से जो लोग सेवन करते हैं वो बीमारियों से भी बचे रहते हैं। हमारे घर के किचन में कई ऐसी चीज़ें मौजूद होती हैं जो सेहत और स्वाद दोनों का बेहतरीन कॉम्बो होती हैं। इसी में से एक है सूजी, जिसका हलवा हर किसी को पसंद होता है। सूजी के स्वाद से तो हम सभी वाकिफ़ हैं, लेकिन क्या आप जानते हैं कि इसमें मौजूद विटामिन और मिनरल्स हमारे स्वास्थ्य के लिए कितने फ़ायदेमंद हैं? जी हाँ, ये डायबिटीज़ के रोगियों के लिए भी बहुत फ़ायदेमंद होती है। जी हाँ, सूजी का ग्लाइसेमिक इंडेक्स बहुत कम होता है, इसी वजह से यह डायबिटीज़ के रोगियों के लिए एक अच्छे आहार के रूप में जानी जाती है। लेकिन इसका सेवन कैसे करना है आपको? शुगर के साथ नहीं करना है, यानी कि हलवा नहीं बनाना है आपको। इसका इस्तेमाल आपको करना है उपमा बना करके। जी हाँ, नमकीन खाना है आपको, आपके लिए फ़ायदेमंद होगी। इसके अलावा अगर आप अपना वज़न कंट्रोल करने की कोशिश कर रहे हैं तो सूजी को अपनी डाइट में शामिल कीजिए और वो भी उपमा के रूप में। इसमें ढेर सारा फाइबर होता है जो पाचन तंत्र को सुचारू रखने में मदद करता है, जिससे कि अनियंत्रित ढंग से जिनका भी वज़न बढ़ता हो वो कंट्रोल हो जाता है। बॉडी में एनर्जी बनाए रखने के लिए विटामिन, खनिज और अन्य पोषक तत्वों की ज़रूरत होती है और यह सब सूजी में भरपूर मात्रा में मौजूद होते हैं। यह दिल और गुर्दे की कार्य क्षमता को बढ़ाने का कार्य करता है। इसके साथ ही यह मांसपेशियों को सुचारू रूप से कार्य करने में भी मदद करती है। सूजी में आयरन की मात्रा भरपूर होती है और इसे खाने से एनीमिया जैसे रोग होने की संभावना नहीं रहती है और अगर आप इस रोग के शिकार हैं तो इसे खाने से खून की कमी पूरी हो जाती है। इसीलिए आप सूजी के सेवन से अपने आप को स्वस्थ रख सकते हैं। सूजी में फैट और कोलेस्ट्रॉल बिल्कुल भी नहीं होता है, इसीलिए यह उन लोगों के लिए अच्छी है जिनका कोलेस्ट्रॉल बढ़ जाता है। जी हाँ दोस्तों, तो ये थी आज की जानकारी आप सभी के लिए वजन कंट्रोल करने से रिलेटेड और सूजी के फ़ायदों से रिलेटेड। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ेंगे एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।